Hello dear students, beta today we'll do the poem Surfing King. This poem is written by Dan Jones. Surfing एक टाइप का वाटर स्पोर्ट्स होता है बेटा। इस पोएम में पोएट हमें एक मार्वलस सर्फर के बारे में बता रहे हैं कि वो सर्फर इतना अच्छा सर्फर था कि जब तक उसने सर्फिंग की उसकी स्पीड को कोई भी नहीं बीट कर पाया। इवन उसकी डेथ के बाद भी उस जैसा मार्वलस सर्फर कोई नहीं हुआ। इसीलिए वर्ल्ड में सभी लोग उसको Surfing King कहते हैं। तो चलिए पोएम को रीड आउट करना स्टार्ट करते हैं और उस Surfing King के बारे में मोर एक्सप्लोर करते हैं। The beaches of Hawaii with their golden sand, massive swells and waves so grand. Beaches of Hawaii, Hawaii USA में पैसिफिक ओशन के पास एक सिटी है और इसके बीचेस जो हैं अपने गोल्डन सैंड के साथ बहुत ज़्यादा फेमस हैं। इसके बीचेस पर ज़ोर ज़ोर से जो वेव्स हैं वो उठती रहती हैं। Massive swells means huge buzzing waves in the sea. Pacific sea में, पैसिफिक ओशियन में बड़ी बड़ी वेव्स यहाँ पर उठती रहती हैं और ये वेव्स बहुत ही ज़्यादा ग्रैंड हैं। Attract so many of surfing ring and one in particular called the surfing king. और ये जो ग्रैंड वेव्स हैं वो पूरे वर्ल्ड से बहुत सारे सर्फर्स को यहाँ पर अट्रैक्ट करती हैं और बहुत सारे सर्फर्स यहाँ पर सर्फिंग करने के लिए आते हैं। और उन सर्फर्स में से एक सर्फर को पर्टिकुलर किस नाम से जाना जाता है? Surfing King के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उस जैसा सर्फर कोई भी नहीं है, इसीलिए उसको Surfing King के नाम से जाना जाता है। He rode the waves with style and grace so fast that no one could dare keep pace. Pace का मीनिंग होता है बेटा स्पीड। वो जो है वेव्स के ऊपर बहुत ही स्टाइल और ग्रेस के साथ राइडिंग करता है और इतना स्पीड से करता है कि कोई भी जो है उसकी स्पीड को बीट नहीं कर सकता। मतलब उस जितनी स्पीड किसी और सर्फर की नहीं है। His board, his throne, the waves, the whole, the ocean, his kingdom and the beaches all. His board, उसका जो सर्फिंग बोर्ड है, उसका जो थ्रोन है, थ्रोन का मीनिंग यहाँ पर क्या है? अनबीटेबल पोजीशन। वैसे तो थ्रोन का मीनिंग क्या होता है? जिस गद्दी पर बैठकर राजा जो है राज्य करता है उसे थ्रोन कहा जाता है। बट यहाँ पर थ्रोन का मीनिंग है उसकी अनबीटेबल पोजीशन, जो समुंदर की वेव्स थी उसके ऊपर पूरा का पूरा कंट्रोल था, पूरा का पूरा ओशियन जो पैसिफिक ओशियन था उसका किंगडम बना हुआ था। यहाँ पर इसका इस में लाइन का मीनिंग क्या है पोइट का कहने का कि पूरा ओशियन उसका किंगडम बना हुआ था कि अगर ओशियन में कहीं पर भी आप उसको सर्फिंग करने के लिए कहेंगे तो वहाँ पर वो बहुत ग्रेसफुली करेगा, चाहे वेव्स कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, हर जगह वो जो है बहुत ग्रेसफुली सर्फिंग करता था। इसीलिए पूरा का पूरा ओशियन जो है उसका किंगडम बना हुआ था और सभी बीचेस पर उसका कंट्रोल था। None could beat his surfing pro, they come they failed and they would go. Pro का मीनिंग होता है बेटा प्रोफेशनल, मतलब वो सर्फिंग में इतना प्रोफेशनल था, इतना अच्छा था कि कोई भी उसको बीट नहीं कर सकता था, कोई भी उसको हरा नहीं सकता था। दे दे यहाँ पर उसके कॉम्पिटिटर्स के लिए यूज़ किया गया है कि उसके कॉम्पिटिटर्स आते, उससे कंपटीशन करते, फेल होते और फिर वहाँ से चले जाते। Until the day when it all went wrong, the king was drawn by a beautiful song. और ये तब तक होता रहा जब तक कि उस किंग के साथ उस दिन वो मिसफॉर्चून नहीं हुआ। मतलब उस किंग के साथ एक दिन बहुत बुरा हुआ। The king was drowned. Drowned का मीनिंग क्या होता है? रिमूव्ड फ्रॉम the throne, मतलब अपने पाथ से रिमूव हो जाना। किंग जो है अपने रास्ते से भटक गया, अपने पाथ से रिमूव हो गया, यानी कि उसका बैलेंस वहाँ पर ख़राब हो गया बाय अ ब्यूटीफुल सॉन्ग। क्यों बैलेंस उसका बिगड़ा? अदरवाइज तो उसका बैलेंस कभी नहीं बिगड़ता था, वो इतना ज़्यादा एक्सपर्ट था। उसने जो है उस दिन एक बहुत ही सुंदर सॉन्ग सुना और उसका पूरा का पूरा अटेंशन जो है उस सॉन्ग की तरफ चला गया और उसका अपनी सर्फिंग की तरफ कोई ध्यान नहीं रहा। तो इस वजह से जो है उसका बैलेंस बिगड़ गया और वो अपने रास्ते से भटक गया। Riding a tube the king was then watched in awe by lesser than when he heard the song of a woman so fair with bright blue eyes, long blonde a hair. Riding a tube the king was then watched in awe by lesser men. Lesser men, men means उसके पीछे जो लोग सर्फिंग कर रहे थे उनके द्वारा जो है ये दृश्य देखा गया था और बहुत ही डर से देखा गया था। ऑ का मीनिंग होता है डर, फियर। बहुत फियर में उन लोगों को उन लोगों ने देखा कि जो राइडिंग किंग है वो अपनी ट्यूब के साथ अपनी ट्यूब पर है और उसका बैलेंस वहाँ पर बिगड़ गया है। क्यों उसका बैलेंस बिगड़ा था? When he heard the song of a woman so fair, उसने जो है एक वुमेन जो कि बहुत ही ज़्यादा फेयर थी, जिसकी आईज ब्लू थी और उसके जो है long blonde, blonde means brown colour के, लॉन्ग ब्राउन कलर के हेयर थे, उस वुमेन को देखा, उसके सॉन्ग को सुना और उसकी तरफ वो अट्रैक्ट हो गया और उसका बैलेंस बिगड़ गया। और जब लोगों ने उसके बैलेंस को बिगड़ते हुए देखा तो वो बहुत ही ज़्यादा डर गए थे। With her on the beach his attention was caught. He fell from the waves, his fence was distraught. So it was that the king legacy died along with the king and the woman he spied. With her on the beach his attention was caught. और बीच पर उसकी अटेंशन जो है कहाँ पर चली गई थी? उस लेडी के सॉन्ग की तरफ चली गई थी। अदरवाइज तो उसकी अटेंशन अपनी सर्फिंग पर होती थी, बट उसकी सर्फिंग से हटकर उसकी अटेंशन उस लेडी के सॉन्ग की तरफ चली गई थी, जिसकी वजह से वो जो है वेव्स से नीचे गिर, गिर गया, उसका बैलेंस बिगड़ा और वो नीचे गिर गया। और उसके जो फैंस थे, यानी कि उसके जो चाहने वाले थे, ये देख कर वो बहुत ही मेंटली कंफ्यूज्ड हो गए। डिस्ट्रोट मीन्स कंफ्यूज, कि किस तरह से जो है इस किंग का बैलेंस बिगड़ गया, क्योंकि इसका तो बैलेंस कभी बिगड़ ही नहीं सकता। तो इस चीज़ को देखकर सभी लोग जो है मेंटली कंफ्यूज हो गए, उसके जो फैन थे। So it was that the king's legacy died along with the king and the woman he spied. और इस तरह से किंग की जो लिगेसी थी, लिगेसी मतलब कॉन्ट्रीब्यूशन, सर्फिंग में उसका जो कंट्रीब्यूशन था उस दिन ख़त्म हो गया, क्योंकि जैसे ही उसका बैलेंस बिगड़ा वो वेव से नीचे गिरा और नीचे सिंक हो गया, पानी में डूब गया और वो वहीं पर उसकी डेथ हो गई। तो उसकी डेथ के साथ उसका कंट्रीब्यूशन भी चला गया along with the king, king के साथ और उस वुमेन के साथ जिसको कभी नहीं ढूंढा गया। मतलब वो वुमेन सिर्फ और सिर्फ जो है Surfing King को दिखाई दी थी और किसी को भी नहीं दिखाई दी थी। For She was no woman but an angel instead, waiting to take him away when he is died. The body of the king as well as his board washed up together on the Hawaiian shore. उसके लिए, उसके लिए फॉर she, किस वो जो है लेडी थी, वो कोई लेडी नहीं थी बल्कि एक एंजल थी जो उसके डेथ के डे पर उसको लेने के लिए आई थी। मतलब जब भी ये माना जाता है कि जब भी किसी की डेथ होती है तो उसको एंजल्स जो है अपने साथ ले जाते हैं, तो वो एंजल भी जो है उसे अपने साथ लेने आई थी। जो किंग की बॉडी थी उसको और उसको जो किस जो किंग का बोर्ड था वो दोनों जो है हवाई के शोर पर जा चले गए थे। ओके, मतलब उस दिन किंग की डेथ हो गई थी और वो एंजल, वो कोई लेडी नहीं थी जो सिर्फ उसे दिखाई दे रही थी, वो एक एंजल थी जो उसकी सोल को लेने के लिए आई थी। Surfers round the world mourn their loss that day, और जो सर्फर्स का लॉस हुआ उस दिन, उसकी वजह से पूरे वर्ल्ड के जो सर्फर्स थे वो मौन थे। मौन मतलब दुखी थे, ठीक है। उनका क्या लॉस हुआ कि उनका एक बेस्ट सर्फर उनके बीच से चला गया था, एक बेस्ट सर्फर की डेथ हो गई थी। For none of them saw the woman take him away, और उस वुमेन को सिर्फ उस सर्फर ने देखा, उस Surfing King ने देखा था और किसी ने जो है उस वुमेन को नहीं देखा था। And his funeral they did sing, they all did sing to the man and the life of the Surfing King. और उसके फ्यूनरल डे पर, यानी कि उसका जो डेथ का डे था, जब उसकी डेथ सेरेमनी की, की गई, उस सेरेमनी पर सभी लोगों ने जो है उनके लिए गाना गाया, उस मैन के लिए भी और उसकी लाइफ में जो Surfing King, Surfing King की लाइफ के लिए भी, मतलब सर्फिंग में उसने जो अपना कंट्रीब्यूशन दिया उसके लिए भी, और पर्सनली भी वो एक बहुत ही अच्छा मैन था तो उसके लिए भी उन लोगों ने गाना गाया। तो इस तरह से Surfing King की डेथ हो गई और यहीं पर Surfing King की कहानी ख़त्म हुई। बट ये है कि उस जैसा सर्फर कोई भी नहीं हुआ। ओके, सो बेटा you have to read this poem in a very careful manner. Okay, bye bye, keep learning.